हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल khanan ज्ञान पे आप लोग का फिर से स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए देर न करते हुए आज का अपना टॉपिक शुरू करते हैं। तो आज के हमारे टॉपिक ऑफ द वीडियो है जिसमें हम लोग बोर्ड एंड पिलर का पद्धति के जो अगला जो स्टेप है उसके ऊपर डील करेंगे। इससे पहले मैंने बोर्ड एंड पिलर का जो डेवलपमेंट पार्ट का जो वीडियो था मैंने अपलोड किया, उसके बारे में बहुत से फैक्ट्स को आपके साथ डील किया है और वीडियो को ज़रूर देखें, और जिन्होंने अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ देख लें। और इस वीडियो में हम लोग Depillaring के बारे में डील करेंगे, ठीक है। Depillaring में टाइप्स ऑफ Depillaring और Important terms को और उसके साथ रिलेटेड जो MCQs, कुछ MCQ question को भी डील करेंगे। तो देर ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप लोग से हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और जिनको लगता है कि इस वीडियो में कुछ कमी लगी है प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताएं ताकि मैं उस कमी को पूरा कर सकूं, आप लोग के साथ में उसे शेयर कर सकूं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Depillaring क्या है? तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं Depillaring होता है कि जैसे कि पिछले वाले वीडियो मैंने आपको बताया था कि जब भी कोई कार्य पद्धति अंडरग्राउंड में अप्लाई किया जाता है, जैसे कि उसमें हमारा जो, अ, कोयला निकालने की जो पद्धति है बोर्ड एंड पिलर, उसमें हम लोग क्या करते हैं कि जितने पिलर्स का फॉर्मेशन करते हैं, गैलेज का फॉर्मेशन करते हैं और पैनल बनाते हुए बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट और MINE का हम लोग डेवलपमेंट का कार्य करते हैं। और जब डेवलपमेंट का कार्य पूरा हो जाता है, ठीक है, डेवलपमेंट का काम जब पूरा हो जाता है तो क्या होता है कि हम लोग को बाकी बचे हुए कोयले को भी निकालना होता है, जो पिलर्स में फंसे हुए कोयले हैं उनको भी हम लोग क्या होता है निकालना होता है, ठीक है। तो उन्हीं कोयले को निकालने की जो प्रक्रिया है, ठीक है, पिलर को तोड़ करके जो हम लोग निकालते हैं, इस पिलर जो देख रहे हैं आप, ग्राफ जो फिगर है, इमेज है, इसमें देख रहे हैं जो पिलर्स का फॉर्मेशन है, पिलर का जो है इसको निकालने की जो प्रक्रिया को हम लोग क्या करते हैं, Depillaring कहते हैं, ठीक है। और महत्वपूर्ण तथ्य इसको कुछ और जान लेते हैं, जैसे कि इस प्रक्रिया को और भी नामों से जाना जाता है। पहला जो है पिलर कटिंग और दूसरा है ब्रोकन वर्किंग भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि वो डेवलपमेंट है तो ये ब्रोकन वर्किंग है, ठीक है। और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो रेगुलेशंस है, जैसे कि पहला जो रेगुलेशन, रेगुलेशन नंबर 112, जिसमें हम लोग क्या करते हैं कि Depillaring किससे करने के लिए किससे अनुमति लेते हैं और उससे रिलेटेड जितने भी टर्म्स है कंडीशन है उसको हम लोग डील करते हैं उस रेगुलेशन के अंदर में, और जिससे परमिशन लिया जाता है उसको भी देखते हैं। तो हम लोग को जो परमिशन लेना होता है आर आई से लेना होता है, जो कि डी जी एम एस के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम्स में कभी-कभी आर आई देता है, कभी-कभी डी जी एम एस लिख देता है। तो जब डी जी एम एस दे तो सबसे जो सटीक आंसर डी जी एम एस ही है, और अगर आई, आर आई देता है रीजनल इंस्पेक्टर तो उसको ही लेंगे। और इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे, अ, जो आपके पास रेगुलेशन, जैसे कि regulation number, regulation number 123 scam, इस रेगुलेशन को भी, अ, इस डेवलपमेंट और Depillaring के दौरान बहुत ही अच्छी तरह से पालन किया जाता है। इसका, इसमें आपका जो रेगुलेशन है इसका नाम जो है स्कैम्प हम लोग बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म जो होता है स्कैम्प का होता है strata control and monitoring plan बोलते हैं, ठीक है। इसको याद रखेंगे, एग्जाम में कभी-कभी इससे पूछ लिया जाता है, रेगुलेशन नंबर भी पूछ लिया जाता है, ठीक है।
तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे जो हम लोग डील करेंगे Depillaring के जो प्रकार है, ठीक है, तो Depillaring दो प्रकार तरीकों से जो हम लोग करते हैं। पहले जो है Depillaring केविंग के मेथड से, पहला जो है Depillaring विद केविंग मेथड और दूसरा Depillaring विद स्टोइंग मेथड, ये भराटी का तरीका, ठीक है। और कभी-कभी क्या जब जो डेवलपमेंट जो अंडरग्राउंड का डेवलप्ड एरिया जो होता है, हम लोग क्या करते हैं उसी के माइंस से, उसी MINE के तरीके से भी निकाला जाता है, ठीक है। उसके लिए भी बहुत वर्किंग कंडीशंस है, ठीक है। और ये जब निकाला जाता है जब ये सरफेस से बहुत ही नज़दीक होता है, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। इसको मैं और भी अच्छे तरीके से आगे डील करूंगा, ठीक है। तो चलते आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं Depillaring with the caving method, ये होता क्या है। इसे हम लोग हिंदी में खुली चांदनी या केविंग का तरीका भी बोलते हैं, ठीक है। इस प्रक्रिया में पिलर को कोयले को निकालने के लिए, निकालने के बाद चाल को खुद गिरने दिया जाता है। मतलब जब कि हम लोग Depillaring कर रहे होते हैं तो ये आप फिगर देख सकते हो यहाँ पे कि ये जो पिलर का फॉर्मेशन जो ये पिलर है, इसे कोयला हम निकाल लेते हैं और इसके बाद ये चाल जो दिख रहा है, ये चाल जो है इसको स्वतः सपोर्ट निकाल देते हैं, इसको अपने आप गिरने देते हैं, ठीक है। और इसको ये जो खाली स्थान बच जाता है यहाँ पे, वॉइड्स जो बोलते हैं हम लोग, वॉइड्स जो खाली स्थान को बोला जाता है और माइनिंग की भाषा में गोफ बोला जाता है, ठीक है। तो ये खाली स्थान को छोड़ दिया जाता है, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं केविंग का तरीका या खुली चांदनी का तरीका, ठीक है। एक बार फिर से सुन लेते हैं। इस प्रक्रिया में पिलर को कोयले को निकालने के बाद चाल को खुद गिरने दिया जाता है और या अगर लंबे समय तक टिका रहता है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा लिखने टाइपिंग मिस्टेक हो गया, एरर हो गया, टिका रहता है तो ब्लास्टिंग करके गिरा दिया जाता है, ठीक है। और उस ब्लास्टिंग कर किए हुए तरीके को, ठीक है, इंड्यूस्ड ब्लास्टिंग भी कहा जाता है, इंड्यूस्ड ब्लास्टिंग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इसको याद रखेंगे टर्म, इससे क्वेश्चन से कभी-कभी बन जाते हैं कि जो टंगे हुए जो चाल होते हैं, चांदनी होती है, उसको गिराने के कौन सा ब्लास्टिंग किया जाता है, तो वो है इंड्यूस्ड ब्लास्टिंग होता है, ठीक है। और जो पत्थर जब जो रूफ जो अपने आप गिरता है तो वो टूट करके जो पत्थर जो उनका आयतन जो होता है क्या होता है, डेढ़ गुना बढ़ जाता है, जिसके कारण से क्या होता है सरफेस तक पहुँचते पहुँचते ये जो एरिया खुद ब फुल फिल हो जाता है, ठीक है। और इसके कारण सरफेस पे कम इफेक्ट होता है, कुछ ही जगहों पे ये अप्लाई किया जाता है, ठीक है। और इंग्लिश वालों के लिए इंग्लिश में मैंने कुछ लाइंस में लिख दिया है कि in this method the coal of pillars are the extracted and the roof is allowed to break and collapse into the voids और डी कोल्ड, ठीक है, ये, ये एल है, decoaled area is known as goaf, ठीक है। डिकोल्ड एरिया को हम लोग गोफ बोलते हैं और इसको हम लोग Depillaring कहते हैं, Depillaring विद केविंग मेथड बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हम लोग को केविंग से क्या लाभ होता है केविंग मेथड से, उसको थोड़ा जान लेते हैं कि केविंग मेथड हम लोग क्यों अपनाते हैं, उससे लाभ क्या है। तो सबसे पहला जो है कि यह बहुत ही आसान तरीका है, ठीक है, बहुत ही। और उसके बाद स्टोइंग का खर्चा बचता है। स्टोइंग करने के लिए जो हमारा जो मटेरियल्स है उसको माइंस के अंदर पहुंचाने में, ठीक है, वहाँ खर्चा है। उसके बाद ट्रांसपोर्टिंग का खर्चा है, उसके लिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ मैकेनिज्म हम लोग को लागू करने होते हैं। उन सारे खर्चों से हम लोग क्या होता है, केविंग मेथड से बचते हैं। और जहाँ स्टोइंग के लिए बालू नहीं मिलता, इस प्रक्रिया में लागू करना किया जा सकता है, ठीक है।
और इससे कुछ हानि है जो उसको भी देख लेते हैं। ज़मीन धंसने से सरफेस पर बने स्ट्रक्चर को हानि पहुंचता है, मतलब जब भी ज़मीन अंदर से कोयला निकाल करके छोड़ दिया था खाली, जब धीरे धीरे कोयला जब बैठता है, मतलब कि खाली स्थान जो बैठता है, छत गिरते हैं, चाल जो होता है माइंस के अंदर का, वो क्या होता है कि सरफेस के स्ट्रक्चर जो होते हैं ऊपर भी जितने भी जंगल हो गए या फिर कुछ भी स्ट्रक्चर बना बिल्डिंग हो गए, उन सारे स्ट्रक्चर को क्या करता है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करता है, बहुत ही नुकसान पहुंचाता है, वो कार्य करने लायक, उपयोग में लाने लायक नहीं होते हैं, ठीक है। इसमें कि, दूसरा क्या है कि सरफेस पर नदी नाला हो तो खान डूबने का खतरा होता है। अगर Depillaring में अगर हम लोग केविंग मेथड से करते हैं तो नीचे खाली जाने के बाद में क्या होता है कि वो क्रैक्स सरफेस पे कुछ क्रैक्स क्या करता है, उत्पन्न कर दे। इसके कारण से ऊपर में अगर पानी का कोई भी सोर्स है, जैसे कि वाटर बॉडी आपका नदी नाला तालाब हो गया, उनसे पानी होकर के क्या होता है कि अंदर माइंस में चला जाएगा और दूसरे खाने जो वर्किंग प्लेस है उसको नुकसान पहुंचाता है। तीसरा क्या है, गोप में छूटे हुए कोयले के सरफेस में हवा मिलने से स्वतः दहन भी हो सकता है, ठीक है। जब ये गोप फूटा ऊपर क्रैक्स हुआ तो क्रैक्स से क्या होगा, ये ऑक्सीजन जो अंदर होगा, हवा जो अंदर जाएगी और उससे क्या होगा, कोयले जो बची हुई कोयले जो है, जो डस्ट के फॉर्म में होता है, तो उसमें ज़्यादा स्वतः दहन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, माइंस में आग लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये नुकसान हमारे केविंग मेथड से उपयोग करने का। आगे हम लोग डील करते हैं Depillaring with the stowing method, भराटी का तरीका, ठीक है। भराटी का तरीका क्या बोलता है, इस तरीके में पिलर कटाई के काम और सपोर्ट खोलने के साथ बने हुए खाली जगह, जिसको हम लोग गोफ के नाम से जानते हैं, उसको बालू से भरकर सारी जगहों को हम लोग स्थिर कर देते हैं, ठीक है। बालू से भरकर या फिर इनकम्बस्टिबल मटेरियल से भर के हम लोग क्या करते हैं, उसको अज्वलनशील पदार्थों से भर करके हम लोग क्या करते हैं, पूरी तरह से पैक कर देते हैं, जिससे क्या होता है, सरफेस का स्ट्रक्चर डैमेज नहीं होता है, ठीक है। जैसा आप देख सकते हो, यहाँ से कोल निकालने के बाद कुछ बहुत सारे मैकेनिज्म यूज करने के बाद ये जो प्लेस है, खाली जो प्लेस है, ये जो खाली प्लेसेस है, इसको हम लोग क्या करते हैं, भर देते हैं बालू से, पानी से या इन कंबस्टिबल बालू पानी का मिक्सचर या इनकम्बस्टिबल मिक्सचर से क्या करते हैं, इस प्लेसेस को भर देते हैं, जिससे ऊपर वाले जितने भी अदर जो स्ट्रक्चर है उसको वो सपोर्ट कर देता है, ठीक है। इसको इंग्लिश में अगर बोला जाए तो in this type of method of the pillar extraction goaf created during the extraction is completely filled with the packed with incombustible materials like sand, ठीक है। ये क्या होता है, इनकम्बस्टिबल मटेरियल से हम लोग क्या करते हैं, भर देते हैं। चलिए इसके ऊपर कुछ हम लोग स्टोइंग मेथड क्यों करते हैं ये हम लोग जान लेते हैं, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि स्टोइंग मेथड का अप्लाई करना और केविंग मेथड का अप्लाई करना क्यों होता है। कि अगर जैसे कि स्टोइंग मेथड हमको अप्लाई करने का सबसे बड़ा रीज़न क्या होता है कि अगर सरफेस पर ठीक है। सरफेस पर स्ट्रक्चर को बचाने के लिए हम लोग जैसे कि घर, मकान और रेलवे लाइन और नदी नाला तालाब होता है, इससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, स्टोइंग मेथड अपनाते हैं। ऊपर वाले सीम में अगर पानी भरा हो और खाली करना संभव नहीं होता तो भी हम लोग क्या करते हैं, स्टोइंग का मेथड अपनाते हैं। इससे क्या होता है, सेफ्टी बढ़ जाता है। अगला पॉइंट जो है, ऊपर की सीम में आग लगी हुई है तो भी हम लोग क्या करते हैं, स्टोइंग का मेथड अपनाते हैं, ठीक है। स्टोइंग करने से क्या होगा कि ऊपर की आग जो नीचे नहीं आएगी, इससे क्या सेफ्टी हो जाता है। उधर गैसीय सीम होने पर स्वतः दहन से जल हो ही हो जाता है, वैसे जगहों पर हम लोग क्या करते हैं, स्टोइंग करते हैं। जैसे गैसीय सीम है और स्वतः दहन का जो टाइमिंग इनकम्बस्टिव क्या बोलते सॉरी इंक्यूबेशन पीरियड अगर उनका कम होता है तो उस प्लेसेस पे हम लोग क्या करते हैं, स्टोइंग मेथड का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला जो पॉइंट है, सीम की मोटाई अधिक होने पर सीम को कई चरणों में निकालना होता है। जैसे कि अगर सीम का मोटाई अगर पाँच मीटर से अगर ज़्यादा होता है, उस स्थान पे हम लोग को क्या करते हैं कि वो सीम को हम लोग कई चरणों में निकालते हैं, एक बार में नहीं निकाल पाते। तो उस समय हम लोग क्या करते हैं, हम लोग स्टोइंग पद्धति का, स्टोइंग मेथड का प्रयोग करते हैं। उसके बाद रूफ गिरने से एक्सीडेंट होने का खतरा होता है उस जगहों पर, जैसे कि अगर ऊपर में रेलवे स्ट्रक्चर वगैरह जो होता है और ऊपर में बहुत सारे प्लेसेस हैं, इसको सेव करना होता है, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, स्टोइंग मेथड अपनाते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टोइंग मेथड के लाभ को हम लोग देख लेते हैं कि स्टोइंग मेथड का लाभ क्या होता है, ठीक है। सरफेस के बनावट को हानि नहीं पहुंचता है, ठीक है। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट जो आपके हमारे पास जो है कि सरफेस बनावट को क्या करता है, उससे हानि नहीं होता। साथ में लगी सीम में कोई सुरक्षित कार्य किया जा सकता है। अगर एक प्लेस में हम लोग Depillaring का काम कर चुके हैं तो स्टोइंग करने के बाद क्या कि अगल बगल वाले खान में हो या फिर सीम में हम लोग क्या कर सकते हैं, सुरक्षित कार्य कर सकते हैं इजीली। वाटर स्ट्रेटा में काम किया जा सकता है। अगर वाटर स्ट्रेटा है तो ऊपर वाले अगर नीचे वाले सीम में पानी, सॉरी सॉरी ऊपर वाले सीम में अगर पानी होता है तो नीचे वाले सीम में हम लोग फिल फुल करते हुए, स्टोइंग करते हुए कार्य कर सकते हैं, सेफली कार्य कर सकते हैं, ठीक है। और थिक सीम में काम करने में आसान हो जाता है। जैसा कि ऊपर डील किया कि अगर थिक सीम में तो कई चरणों में हम लोग को अगर लेना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, इस मेथड को अप्लाई करते हैं। कुछ हानि को देख लेते हैं। पहला चीज़ सबसे जो इम्पोर्टेंट जो है वो किसी MINE को चलाने का जो खर्च होता है वो तो बढ़ जाता है, जिस कारण से जो हमारा जो लाभ होता है वो क्या होगा, घट जाता है, ठीक है। उसके बाद सभी जगह बालू मिलना आसान नहीं होता, तो इससे हम लोग को उनका ट्रांसपोर्टिंग का जो अदर जो उपाय हम लोग को लगाना पड़ता है। और दूसरी बात है कि बहुत सारे मैकेनिज्म उनका सुपरविज़न वगैरह वगैरह देखना पड़ता है। जैसा कि थर्ड पॉइंट है, सुपरविज़न करने में भी बहुत सारे प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है, ये हमारे, ठीक है। अब Depillaring करने से पहले कुछ सावधानियों को हम लोग को देखना होता है कि जब Depillaring करना होता है तो कुछ कुछ सावधानियाँ हम लोग को लेनी होती है, तो उन सारी चीज़ को हम लोग पॉइंट्स को डील करेंगे।
सबसे पहला चीज़ है पैलन का साइज़ का निर्धारण, ठीक है। Depillaring करने से पहले पैलन का साइज़ का हम लोग निर्धारण करते हैं कि वो हम लोग क्या होता है कि इनक्यूबेशन पीरियड के पहले ही, ठीक है, इनक्यूबेशन पीरियड के पहले ही हम लोग सारे उस पैनल के, ठीक है, उस पैनल का सारे कोल को हम लोग क्या करें, निकाल लें, ठीक है। इससे पहले हम लोग क्या करें, निकाल लें, इस साइज उस साइज निर्धारित किया जाता है। दूसरा पॉइंट क्या है, अगर ऊपर वाला कोई डेवलपमेंट और पानी से भरा सिम हो तो उसको हम लोग क्या करते हैं, खाली कराते हैं, ठीक है। ऊपर वाले सिम का क्या करते हैं हम लोग, खाली करा देते हैं, सॉरी इस टाइपिंग मिस्टेक है, खाली हो, ठीक है। पानी को हम लोग किसी तरह से खाली करा ताकि नीचे वाले सिम में अगर Depillaring करें तो ऊपर से सिम से पानी नीचे वाले सिम में ना आ जाए, ठीक है। उसके बाद डेवलपमेंट एरिया का रीसर्वे कर फिर से प्लान कर तैयार करते हैं और डी वाटरिंग के लिए किए गए बोरहोल का इत्यादि का। जैसे कि हम लोग क्या करते हैं कि अगर डेवलपमेंट अगर जो हम लोग कर चुके हैं पहले उसका हम लोग रीसर्वे करते हैं, क्योंकि जब हम लोग डीवाटरिंग करेंगे उस, उस प्लेस को तो क्या होता है कि बहुत सारे बोरहोल वगैरह बहुत सारी चीज़ों का काम करते हैं, जैसे क्या है माइंस का जो स्ट्रक्चर वो क्या होता है डैमेज होता है, उसके कल उसके लिए हम लोग क्या करते हैं फिर से रीसर्वे करते हैं, फिर से एक नया प्लान तैयार करते हैं माइंस को खोलने के बाद, वो पैनल को खोलने के बाद, और उसके बाद कार्य आगे हम लोग काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है कि एडिशन के खानों का सर्वे भी हम लोग करते हैं, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि एडजस्टन का खान जो उनका भी हम लोग सर्वे करते हैं ताकि उनसे कोई खतरा खतरा जो हो उसका हम लोग निदान कर सकें। उसके बाद क्या है, जिस पिलर्स को हर नहीं काटना है उस पर हम लोग क्या करते हैं, चिन्हित कर लेते हैं, ठीक है। और चिन्हित करने का जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उनको हम लोग क्या करते हैं, जिस पिलर को काटने रहता है डेढ़ मीटर ऊपर, ठीक है, जो ऐसा कि अब हमारा ये पिलर है तो डेढ़ मीटर पिलर के डेढ़ मीटर ऊपर हम लोग क्या करते हैं, तीस सेंटीमीटर मोटा पट्टी वाइट पुछाड़ा कर देते हैं, ठीक है। इस पिलर को हम लोग को काटना नहीं है। उसके बाद क्या है कि खोलने के लिए, पैनल को खोलने के लिए दो इनटेक रास्ते और एक रिटर्न रास्ता, सॉरी यहाँ पे रिटर्न रास्ते को हम लोग क्या करते हैं, करते हैं, ठीक है, ताकि हम लोग उसको वेंटिलेट अच्छी तरह से कर सकें, ठीक। अब हम लोग कुछ Important terms को डील करते हैं, ठीक है। आ, तो आप लोग से रिक्वेस्ट है प्लीज़ ध्यान से सुनें, अगर आप लोग को लगता है कुछ कमी है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गोफ, सबसे पहले गोफ के बारे में मैंने आपको साथ डील किया कि the in the caving method the voids place left after the extraction of pillar और डिकोल्ड एरिया, ठीक है। जब एक्सट्रैक्शन पिलर का एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं हम लोग और डिकोल्ड कर लेते हैं तो उस एरिया जो खाली जगह जो बचते हैं, ठीक है, ये जो खाली प्लेसेस जो बचते हैं, ये आप फिगर में आप देख सकते हो, इन खाली प्लेसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, गोफ बोलते हैं, ठीक है। ये पिलर्स की जो है, इन पिलर्स को निकालने के बाद में जो खाली स्थान प्लेसेस जो बच जाते हैं रूफ गिरने के बाद, इसको हम लोग गोफ बोलते हैं, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन कभी कभी बन जाता है कि गोफ किसे बोलते हैं, ठीक है। चलते अगले पॉइंट की ओर। हमारा अगला पॉइंट है रिब। रिब क्या होता है, ये भी बहुत Important terms है, ठीक है। Depillaring करते समय गोफ की तरफ, ठीक है, Depillaring करते समय गोफ की तरफ सुरक्षा के लिए कुछ मोटाई का कोल हम लोग क्या करते हैं, सपोर्ट के लिए कोल पिलर के रूप में कोल छोड़ देते हैं, ठीक है, और उसे ही हम लोग क्या करते हैं, रिब कहते हैं, ठीक है। इसकी मोटाई जो है ज़रूरत के हिसाब से और और कंडीशंस के हिसाब से रखते हैं। जैसे कि अगर हम लोग पहला जो गोफ क्रिएट होता है तो पिलर्स का जो आखिरी छोर गोफ का होता है उधर हम लोग क्या करते हैं, इस रिब का जो साइज होता है दो मीटर का रखते हैं, ठीक है। और बाकी सारे कंडीशंस के लिए अलग अलग हैं, तो उसके मैं आगे की ओर डील करूँगा, ठीक है। तो अगला पॉइंट के ऊपर चलते हैं। तो अगला जो पॉइंट हमारा फॉल, ठीक है। फॉल क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इससे रिलेटेड कुछ कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं। जब कभी Depillaring के समय कोयला निकालने के बाद सपोर्ट हटा दिया जाता है और रूफ कुछ दूरी या मोटाई तक गिर जाता है, उसे फॉल कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि आप फिगर में आप देख सकते हो कि जैसे कि यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कोयला निकाल चुके हैं, इस, इस एरिया में कोयला निकाल चुके हैं और यह क्या है, ऊपर से यह छत जो है गिर गिर रहा है, ठीक है। इस जो खाली स्थान जो होता है इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जो गिरने की प्रक्रिया इसी को क्या बोलते हैं हम लोग, फॉल बोलते हैं, ठीक है। और फॉल का कुछ टाइप होता है तो उसको डील कर लेते हैं। जैसे कि पहला जो है लोकल फॉल, जब Depillaring के दौरान कोयला निकालने के बाद चाल कुछ मोटाई तक गिरता है, ठीक है, कुछ मोटाई तक गिरता है, ऊपर तक नहीं, यानी सरफेस तक प्रभाव नहीं करता है, उसे हम लोग लोकल फॉल कहते हैं, ठीक है। जिसका मतलब कि जो गॉफ क्रिएट होता है और उसका जो ऊपर का जो चाल गिरता है वो सरफेस तक नहीं पहुंचता है, ठीक है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, स्थानीय धसान या फिर लोकल फॉल बोलते हैं, ठीक है। चलते अगले पॉइंट की ओर। हमारा जो अगला पॉइंट है, जब Depillaring के दौरान कोयला निकालने के बाद गोफ का असर सरफेस तक दिखाई देता है, यानी चाल गिरने का असर जो है सरफेस तक चला जाता है, ठीक है, वो हम लोग उसको क्या बोलते हैं, मेन फॉल कहते हैं, ठीक है। देख सकते हैं फिगर में, जैसे सरफेस है हमारी ज़मीन है, यहाँ पर क्या होता है कि ये चाल गिरते गिरते सरफेस तक इफेक्ट कर चुका है और यहाँ पे कुछ इस तरह से गड्ढे बन जाते हैं, क्रैक्स आ जाते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मुख्य धसान बोलते हैं, ठीक है। और इसी के कारण से क्या होता है, सब्सिडेंस क्रिएट होता है, ठीक है। सब्सिडेंस के बारे में आगे अच्छी तरह से डील करूंगा, सब्सिडेंस से रिलेटेड जितने भी टर्म्स हैं उनको मैं आपके साथ में शेयर करूंगा, ठीक है। ज़मीन का स्ट्रक्चर इस कुछ तरह से ये धंस जाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं सब्सिडेंस, ठीक है। और इसका रीजन जो मेन फॉल ही होता है। क्वेश्चन इससे भी बन जाता है कि हाँ, सब्सिडेंट का रीजन क्या लोकल फॉल है कि मेन फॉल है, ठीक है। तो चलिए अब कुछ Important QUESTION के ऊपर हम लोग देखते हैं, हमेशा की तरह आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले जो Important QUESTION हमारा जो है आज का है, Depillaring कितने तरह से की जा सकती है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारा टॉपिक का था इसी, इसी पे था लेक्चर। तो Depillaring हम लोग कितने तरीके से करते हैं, दो तरीके से करते हैं, ठीक है। पहला जो तरीका हमारा क्या है, केविंग के मेथड से, दूसरा क्या है, स्टोइंग के मेथड से, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है, the stage of formation of the network of roadway is known as, ठीक है, जो stage of formation of network roadways, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको किस नाम से जाना जाता है। तो हमारा जो ऑप्शन है डेवलपमेंट, दूसरा है फर्स्ट वर्किंग, सी है बोथ ए एंड बी और डी है नन। तो इसका सही आंसर जो है आपका बोथ ए एंड बी, इसको डेवलपमेंट भी बोलते हैं और फर्स्ट वर्किंग भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। बोर्ड एंड पिलर का जब हम कार्य शुरू करते हैं उसको बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, ठीक है।
चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, the coal pillar is extracted and the roof is allowed to break and collapse into the decoaled area is known as. ठीक है, मतलब क्या बोल रहा है कि जब हम लोग पिलर्स का एक्सट्रैक्शन कर रहे होते हैं, ठीक है, और तो रूफ को हम लोग क्या अलाउ करते हैं ब्रेक कर कोलैप्स करने का, और उसके बाद क्या होता है कुछ डिकोल्ड एरिया बचता है, उसको हम लोग क्या नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन हमारे पास है गोफ, वॉइड, Depillaring और नन। तो इसका सही उत्तर क्या है, तो सही उत्तर आपके पास हमारा जो है वो है गोफ। ठीक है, बहुत IMPORTANT QUESTION है, ध्यान से देखेंगे इसको। चलते अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, Depillaring के दौरान जब चाल गिरती है और वह सरफेस तक प्रभावित करती है उसे क्या कहते हैं। तो मैंने जस्ट अभी डील किया आप लोग साथ में कि उसे हम लोग क्या बोलते हैं, तो उसका सही उत्तर क्या है, हाँ आप सही हैं, ऑप्शन ए मुख्य धसान कहते हैं। ठीक है, और स्थानीय धसान जो सरफेस तक इफेक्ट नहीं करता, मुख्य धसान जो किसका रीजन होता है, सब्सिडेंस का रीजन होता है। ठीक है, सब्सिडेंस किसके कारण होता है, तो वो होता है किस कारण से, मुख्य धसान की ओर से के कारण होता है। ठीक है, चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, Depillaring करने के किसके, करने के लिए किससे अनुमति ली जाती है। ठीक है, Depillaring करने के लिए हमें किससे अनुमति ली जाती है, तो हमारा सही उत्तर क्या है, DGMS। ठीक है, यहाँ पे RI भी लिखा होगा तो RI भी सही उत्तर होगा, तो सही ऑप्शन क्या हो गया, ऑप्शन ए DGMS। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आप लोग को ये टॉपिक बहुत ही अच्छा लगा होगा, और जिनको और ये जो वीडियो है, ये जो टॉपिक है डिप्लोमा जो MINE कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स जो रिलेटेड टॉपिक जो कन्फ्यूजन जो होता है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इन सारी चीज़ों को समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, take care.